हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। आज की वीडियो में हम जानेंगे Nikon D5600 DSLR camera क्या आपको लेना चाहिए या नहीं। अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए गाइस तो चैनल को subscribe कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। तो गाइस मैं बात कर रहा हूँ Nikon D5600 DSLR camera की। ये nikon का मिड रेंज कैमरा है, इसको आप एंट्री लेवल नहीं बोल सकते क्योंकि ये एंट्री लेवल में जो आता है आपका nikon का कैमरा वो है आपका D3500। तो ये वाला कैमरा उससे थोड़ा सा ज़्यादा एडवांस है, लेकिन ये इसका हाई एंड कैमरा नहीं है क्योंकि हाई एंड में अगर आप बात करो प्रोफेशनल में तो nikon में D7200, D7500 और फिर फुल फ्रेम DSLR की लाइनअप आती है। तो ये आपका एक मिड रेंज का क्रॉप सेंसर DSLR camera है। ये कैमरा लॉन्च हुआ था 2016 में, तो ऑलमोस्ट 6 साल पुराना हो चुका है, लेकिन 6 साल हो चुके हैं इस कैमरा को। उसके बाद nikon ने D5000 series में कोई भी नया कैमरा लॉन्च नहीं किया। तो गाइज इसका कारण यह है कि nikon ने D5500, 5600 इसके बाद से नए कैमरे इसलिए लॉन्च नहीं किए क्योंकि अभी nikon का पूरा का पूरा फोकस है mirrorless कैमरास पे। nikon ने 2019 में निकाला था Z50, फिर उन्होंने ZFC camera निकाला। तो अभी अगर आप माने तो nikon कोई भी नया DSLR लॉन्च नहीं करेगा, सिर्फ और सिर्फ mirrorless कैमरा वो लॉन्च करेगा। अभी कुछ दिनों पहले nikon की तरफ से अनाउंसमेंट आया है nikon Z30 आपका mirrorless कैमरा क्रॉप सेंसर वाला। तो इस बात से पूरी तरीके से ये चीज़ साबित हो गई है कि अब अगर आप nikon का कोई DSLR खरीदना चाहते हैं लेटेस्ट वाला भी, वो आपको लेना नहीं चाहिए क्योंकि अगर आप उसको लेंगे तो आपके हो जाएंगे पैसे बर्बाद। हालांकि आप अभी भी पुराने कैमरा बेशक खरीद सकते हैं। अगर आप Nikon D5200, 5300 खरीदें तो वो क्योंकि पुराने हो चुके हैं तो आपको बहुत ही चीपली वो मिल जाएंगे काफ़ी कम कीमत में। और अगर इमेज क्वालिटी की बात करें तो मोर और लेस आपको सेम इमेज क्वालिटी मिल जाएगी उससे जो आपको D5600 से मिलेगी। अब मैं कुछ टेक्निकल स्पेसिफिकेशन की बात कर लेता हूँ D5600 की। तो इसमें आपको 24 मेगापिक्सल का सेंसर मिल जाता है। ये आपका एक टच स्क्रीन वाला कैमरा है, 39 autofocus सिस्टम है इसमें, तो autofocus इसका काफ़ी अच्छा है वीडियो में भी और फोटोग्राफी में भी। फ्लिप आउट स्क्रीन आपको इस कैमरा में मिल जाती है और ये आपकी एक टच स्क्रीन है। उसके अलावा गाइस इसमें आपको डायनेमिक रेंज बहुत अच्छी मिलती है, ऑलमोस्ट 14 की इसमें डायनेमिक रेंज आपको मिल जाती है। वजन की बात करो तो 480 ग्राम के आसपास कैमरे का वजन है। उसके अलावा एक्सपोजर ब्रैकेटिंग मिल जाती है, आप अलग से एक्सटर्नल माइक इसमें लगा सकते हैं। वीडियो में आप फुल एच डी 60 फ्रेम पर सेकंड तक इसमें शूट कर सकते हैं। ISO रेंज 100 से लेके 25,600 तक जाती है। लो लाइट में बहुत ही बेहतरीन इसकी परफॉर्मेंस है। फ्रेम पर सेकंड की बात करें तो 5 फ्रेम पर सेकंड आप इसमें शूट कर सकते हैं। तो वाइल्ड लाइफ या sports photography के लिए ये कैमरा इतना अच्छा चॉइस नहीं है। उसके अलावा आपको इसमें ब्लूटूथ और वाईफाई भी मिल जाता है। अगर आप nikon की स्नैप ब्रिज वाली ऐप यूज़ करते हैं तो आप उस ऐप के थ्रू अपने कैमरे को टोटली कंट्रोल कर सकते हैं। मोबाइल ऐप से ही आप डिफरेंट जगह टच करके फोकस कर सकते हैं। आपका कैमरा क्या देख रहा है आपको अपनी ऐप में दिख जाएगा। फोटोज़ आपको डायरेक्टली कैमरा से क्लिक करके मोबाइल में डाउनलोड करने हैं फिर शेयर करने हैं, वो सारी चीज़ें आप इस वाले कैमरा से कर सकते हैं गाइस। अगर हम इमेज क्वालिटी की बात करें तो बहुत ही बेहतरीन इसकी इमेज क्वालिटी है, कोई भी दिक्कत नहीं है। बहुत ही प्यारे फ़ोटो लेता है, डायनेमिक रेंज भी हाई है, कलर्स बड़े अच्छे से निकल के आते हैं। और क्योंकि सेंसर के सामने आपका ऑप्टिकल लो पास फिल्टर नहीं है तो उस वजह से आपके फ़ोटोज़ में भी और वीडियोज़ में भी शार्पनेस बहुत ही बेहतरीन इसमें आपको मिलती है। इतनी सारी इस कैमरे में खूबियाँ हैं, उसके बावजूद भी मैं आपको बोल रहा हूँ कि आपको ये कैमरा नहीं लेना चाहिए। अब मैं बता देता हूँ उसका कारण। अगर आप आज की तारीख में ये कैमरा लोगे तो दिखने को तो ये आपको लेटेस्ट कैमरा दिखेगा, क्योंकि nikon का इसके बाद से कोई कैमरा नहीं आया। अगर हम इसके प्राइस की भी बात करेंगे तो ये आपको 40-45 हज़ार में अमेज़ोन वगैरह पे मिलेगा, लेकिन ये ऑलमोस्ट छः साल पुराना हो चुका है और nikon ने ऑफिशियली इसको डिसकंटिन्यू कर दिया है। तो जब भी कोई प्रोडक्ट आपका डिसकंटिन्यू हो जाता है या पाँच छः साल पुराना हो जाता है, भले ही वो आपको ऑनलाइन शॉपिंग साइट्स में दिख रहा हो, लेकिन एक्चुअल में उस कैमरे की वैल्यू इतनी नहीं है। भले ही ये कैमरा आपको 40-45 या पचास हज़ार में भी दिखे ऑनलाइन शॉप्स पे, लेकिन असल में क्योंकि ये छः साल पुराना हो चुका है तो इसकी रियल वर्ल्ड में अगर इसकी वैल्यू की बात करो तो इसकी तीस हज़ार के आसपास, पच्चीस और तीस हज़ार के आसपास इसकी एक्चुअल वैल्यू बैठेगी। तो अगर आप बेशक इस कैमरे को लेना चाहते हैं तो आप इसको फर्स्ट हैंड तो बिल्कुल ना ले, आप इसको सेकंड हैंड मार्केट में ट्राई करें और तीस हज़ार के आसपास में अगर आपको ये मिल जाता है तो बहुत ही अच्छी डील रहेगी। अगर आपको नया कोई कैमरा खरीदना ही है तो आप nikon के mirrorless लाइनअप की तरफ जाइए, जैसे nikon Z50 हो गया, ZFC हो गया, क्योंकि नए में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हो नए सिस्टम में तो आपको उसका सपोर्ट मिलना चाहिए, क्योंकि इन कैमरों का nikon बिल्कुल सपोर्ट देना बंद कर चुका है, डिसकंटिन्यू हो चुके हैं, पूरा का पूरा फोकस है अब आपका mirrorless कैमरा की तरफ। तो nikon Z50 में इन्वेस्ट करिए, ZFC में करिए, क्योंकि उसमें नए नए आपके कैमरे आ रहे हैं, नए नए आपके लेंसेज आ रहे हैं और आगे आने वाले सालों में आपके और बेहतर कैमरा बॉडीज आएंगे mirrorless में और नए नए लेंसेज आएंगे। और उन वाले कैमरों में अगर आप वीडियो मेकिंग का काम करते हैं स्पेशली, तो उनका autofocus काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, आपके चेहरे को, फेस को और इवन बाकी की ऑब्जेक्ट्स को भी वो ज़्यादा अच्छे से ट्रैक करता है कंपेयर टू जो nikon के dslr हैं। फोटोग्राफी की अगर बात करो, इमेज क्वालिटी आपको एग्जैक्टली सेम मिलेगी। जो इमेज क्वालिटी आपको nikon D5600 से मिल रही है, ऑलमोस्ट सेम ही आपको इमेज क्वालिटी Z50 से या ZFC से मिलेगी। तो फोटोग्राफी में तो कोई दिक्कत नहीं है, आप वो वाला कैमरा भी यूज़ कर सकते हो, पुराना dslr और mirrorless. लेकिन अगर आप वीडियोग्राफी का काम करते हो तो mirrorless के काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे हैं। आप उसमें पुराने जो आपके विंटेज लेंसेज है उनको अडेप्ट करके यूज़ कर सकते हो और autofocus जैसे मैंने आपको बताया उनका बहुत ज़्यादा बेहतर है। आपकी आई को डिटेक्ट कर लेते हैं, चेहरे को बहुत ईजिली ट्रैक कर लेते हैं, तो आपकी बहुत ही ज़्यादा शार्प फ़ोटोज़ आती हैं जब आप पोर्ट्रेट वगैरह फ़ोटो ले रहे होते हैं। dslr में कई बार ऐसा होता है कि आप फोकस करने की कोशिश कर रहे हो लेकिन आपका फोकस थोड़ा सा आगे पीछे हो जाता है, तो उस वजह से आपका चेहरा इतना शार्प नहीं रहता। तो mirrorless में आपको ये फ़ायदा मिल जाता है। हालांकि अगर आपको पुराना कैमरा लेना ही है तो D5600 के बजाय आप D5500 camera भी ले सकते हैं, क्योंकि अगर हम D5500 और 5600 में कंपेयर करें तो सिर्फ और सिर्फ दो ही चीज़ों का अंतर है। D5500 का वज़न कम है, उसका वज़न सिर्फ 420 ग्राम के आसपास है और D5600 का 480 ग्राम के आसपास है। तो मेन डिफरेंस इन दोनों में है वाईफाई का। तो आपको D5600 में जो कनेक्टिविटी मिल रही है वो थोड़ी सी ज़्यादा बेहतर है 5500 से, क्योंकि 5600 में आप स्नैप ब्रिज की ऐप यूज़ करके रिमोट शूटिंग कर सकते हैं। अगर आपको यही काम D5500 में करना है तो आपको nikon की WMU Nikon wireless mobile utility app use करनी पड़ेगी, लेकिन वो ऐप इतनी अच्छी नहीं है, इतनी स्मार्ट नहीं है जितनी कि आपकी स्नैप ब्रिज है। लेकिन ये बहुत बड़ा अंतर नहीं है, मतलब कि ये इतना भी बड़ा अंतर नहीं है कि आप दूसरे कैमरे के लिए 10,000 या 5,000 एक्स्ट्रा दो, क्योंकि अगर आप फ़ोटोज़ की बात करो तो फ़ोटोज़ आपके सारे के सारे SD कार्ड में सेव होते हैं। आप अपने SD कार्ड को निकाल के अपने लैपटॉप में डाउनलोड कर सकते हो, ज़्यादा से ज़्यादा आपको 1 या 2 मिनट लगनी है। मेरे कैमरे में, जिस कैमरे से मैं अभी शूट कर रहा हूँ, उसके अंदर भी ये वायरलेस फीचर है कि जिससे मैं अपने मोबाइल से कनेक्ट करके वायरलेसली शूटिंग कर सकता हूँ, लेकिन इतना टाइम हो गया हार्डली मैंने कभी यूज़ की होगी, इसलिए मुझे इतनी भी ज़्यादा यूज़फुल ये फीचर नहीं लगती। तो अगर 5600 और 5500 में से आपको कोई कैमरा चूज़ करना है तो मेरी राय माने तो आप D5500 को बाय कर लें। एग्जैक्टली सेम इमेज क्वालिटी मिलेगी आपको, सेम स्पेसिफिकेशन है, same ISO range, same sensor, same processor, सब कुछ एग्जैक्टली सेम, सिर्फ 5600 में आपको थोड़ी सी बेहतर कनेक्टिविटी मिल रही है। दोनों कैमरे में आपको अलग से माइक लगाने का पोर्ट मिल जाता है, दोनों में आपकी फ्लिप आउट स्क्रीन है, टच स्क्रीन है, फुल HD 60 frame पर सेकंड तक शूट करते हैं, एग्जैक्टली सेम है।
लेकिन 5600 आपको थोड़ा सा महंगा मिलेगा। तो मेरी राय माने तो 5500 आप ले लें। अगर 5600 कैमरा की बात करें तो ना तो आप इसको नया ख़रीदें और ना ही आप इसको पुराना ख़रीदें। ये मेरी रिकमेंडेशन आप लोगों से रहेगी। मैं नहीं चाहता कि आप अपने पैसे बर्बाद करें और मैं चाहता हूँ कि आप एक अच्छा कैमरा अच्छे प्राइस पे और स्मार्टली बाय करें। ऑलराइट गाइज, I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो यार शेयर कर देना ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे, क्योंकि आप लोगों के लिए बड़ी मेहनत से मैं वीडियो बनाता हूं। आप इसको शेयर करेंगे, like करेंगे, चैनल को subscribe करेंगे तो मेरा मोटिवेशन और ज़्यादा बढ़ेगा। फिर मैं ऐसा ही अच्छा अच्छा कंटेंट आपके लिए और लेके आ सकता हूँ।